असलाम अलेकुम आज हम चैप्टर नुबर 12 जिसका नाम है सर्कुलेशन को स्टार्ट करने जा रहे हैं स्टुनेंस में आपसे रिक्वेस्ट है लीज वीडियो को फूल वोच करिएगा नहीं चैप्टर चार्ट करने से बिलागर मैं आपको गाइट करना चाहता हूं कि देखें सर्कुलेशन के प्रोसस के लिए जो है तीन चीजे लाजमी होना जरूरी है ओके मस्ट नीडिट होती है जिसमें से एक ट्रेक, एक मीडियम, एक वोर्स लेग वैसल और मीडियम एक बुलेट और फॉर्स जो के हमेरे को हर्ट प्रोइट करता है जिसे हम पॉमपिंग फॉर्स ओके अब यह देखतें अग़र जी चीजे नहीं होंगी जैसे कर फॉर्स नहीं है अब देखें सब् पेसेंजर है यानि कि न्यूटिशन है कहलें कि वो इसको एक स्टेशन पर जाना है उनको उस स्टेशन यानि कि सेल है सेल तक कि जो है न्यूटिशन को पुचाना है तो क्या वो ट्रेन जो है मूफ कर सकती है विदाउट फॉर्स के नहीं कर सकती न इसी तरह से जो फॉर्स और यह तीन और चीज़े जो है मस्ट नीड़ेट हो थी है शर्कुलेशन के दिये और मेडियम यानि के ट्रेंड जो हमारा बलड है ओके शर्कुलेशन दिफ्यूजन अलों इस नोट एडिक्वेट फोर ट्रास्पोर्टिंग केमिकल्स और दिफ्यूजन के लिए जो है मुनासिब नहीं होता चाहिए वो माइक्रोस्कोब दिस्टेंस पर हो या फिर जो है जो है डाइजस्टिफ ट्रेक से उसकी ट्रांसपोर्ट हो या तो फिर भले ही और उक्सीजन की लंग से लेकि ब्रेंट तक के हो एनिमर्स के उके उसके डिफ्यूजन के जो प्रोसीस है वो सही नहीं होता मुनासिब नहीं होता है क्यों क्योंकि उसके बहुत ही जादा जो है सही तना से पोच नहीं पाएगी और फिर इस तना से जो है अपनी वर्किंग से नहीं करेंगे और जो है टेट होना शुरू हो जाएंगे देखें जो टाइम जो है ना डिफ्यूजन जो प्रोसीद टाइम देगा वो जो है डिस्टैंस के स्क्वाइर के बराबर होगा यानि यह बहुत ही जादा तवील टाइम लेगा तो यह जो है इसी वजह से सही नहीं है तो देखें जो चाहिए जो प्रोडेटरी सिस्टेम स्वाइस प्रोडलम वाइंशूरिंग नौ सब्स्टेंस मस्ट डिफ्यूज पर इफर टू इंटर और लीफ उसल्डेखें यह बैदा वही जो सिर्कूलेशन यानिकर टास्पोर्टेशन कर जो काम है वह यह ट्रास्पोर्टिंग प्रोब्लम इसने के मेक्शूर करा के जो सबस्टेंस है इनको डिफ्यूस है नहीं की जरोटनी है चाहे वो सेल के इन्टेत को या पर सेल को छोडने तक करा कि गृँने प्रट व्यवादिंग प्रोटलम इस तो सुवाद जो चलो मेंद पारिस रिट एप रखिल आप therefore टैंजीं है नहीं अन्यकों और माली बोटी जो पोटीन टिफैंटेच एंगे।eless Loch e जो है connect होते हैं और organ भी जो के gases exchange करते हैं और nutrients भी जो और dispose of waste नहीं कि remove भी करते हैं waste को देखें अगर simply आपको समझाऊं तो देखें जो transportation का जो process होता है यानि जिसके blood transport करता है हमारी whole body में तो देखें वह aqus environment से जो है हमारी cells organs को connect करते हैं नहीं कि वाटली environment हमारी body का तो जब connect करते हैं तो cells को जो nutrition की तसरोत होती है वह nutrition जो है cell दक पहुच जाती है और cell से ही जो waste product होती है cell की वह जो blood के अंदर वापिस जो है शामिल हो जाती है अगर आपको कोई confusion हो तो प्लिस comment कर दीज़ेगा मैं दुबारा समझाने कोशिच करूंगा in the lungs of mammal for example oxygen from inhaled air diffuses across as a thin epithelium and into the blood while carbon dioxide diffuses in the opposite direction देखें जैसे के मेमेल्स के लंक्स में मेमेल्स के अंदर human भी included है इंसान भी जैसे के चामिल है जैसे एक्जेंपल लिए जैसे के oxygen को हम air से inhale करते हैं वह जो है हमारे lungs में जाती है उससे जो है वह oxygen diffused होता है फिर बिलेट के अंदर जो मिक्स हो जाता है शामिल हो जाता है और जबके वहां पी जो एक प्रोसिस हो जाता है जो होदी बिलेट से वह निकल के जो है वापिस diffused हो जाती है अपोसिट डायरेक्शन में और जिसको हम फिर करबन अक्साइन को बाद में हम उसको एक्सहाल कर देते हैं देखें कन्फ्यूस नहीं होएगा सिंपल सा टोपिक है बस दा सर्कुलेटरी सिस्टम देन केरी केरीज दा ओक्सिजेन रिच पलाज टू आल पार्ट्स ओफ बोट देखें किंग Спियो लेटरी सिस्टम जो है वह ऑक्सिजन रिच पलाड्ट जो enduring क्रते हमारी तबोडि के पार्स तक तमां और सारी वैसले और यह और गें उगेरा सारी आज़ाफिLabूटी पार्स जैनि कि सिंपले करैं तो लेकर इस अता है ओक्सिजन पलाट okay as the blood stream through the tissues within microscopic vessels called capillaries देखें देखें जैसे कि suppose करें कि यह हमाँ बस जो ब्लड स्ट्रीम है और यह हमाँ बस टिशू सी यहां ब्लड स्ट्रीम से लेखें टिशू तक की ट्रांसपोर्ट और टिशू के अंदर तक होती है और वो जो होती है माइक्रोस्कोपिक वेसल से जिसको कहते हैं कैपिलरीज ओके जिसको कहते हैं कैपिलरीज ओके यह होती है माइक्रोस्कोपिक वेसल सोती है यानि कि जो है यह आम आख से जो है नसर नहीं आती है केमिकल's आर ट्रांस्पोर्टेट बिट्वीन दे बृलट एंड दे इंट इंटरस्टीश्यल फॉलूट डेर्ड डायक्ट ली बास रस देखिए केले केमिकल जो है ट्रांस्पोर्ट के जाते हैं वुलिट stream sorry bulge और interstitial fruit के दर्मियान कि अब कैसे देखें यह हमारे पस वेसल्स यह एक सेल सपोस्ट कर लें इसके आसपास यह है fluid इसको कहरे नाम देते हैं interstitial fluid chemical यानि कि यहां पर जो कह रहे हैं food या निट्रिशन वगेरा पर वो जो है blood से जो है diffuse होगी निकल के यहां पर आएगी पर ले जो फुलूट के अंदर आएगी interstitial fluid में फिर वो जो है cell तक पहुचेगी और directly बात का मतलब भी है यह बस यह जो है इसको घहरावा होता है cell को interstitial fluid so students यह थी हमारी आज की वीडियो तो अगर आपको अच्छे लगी हो तो लाइक करेंगा कमेंट्स करेंगा अगर आप किसी भी टॉपिक पर लेक्ट्चर चाहते हैं पहले so अल्लाहाफेश